नमस्कार दोस्तों, बहुजनों की की राजनीति में एक और क्रांतिकारी परिवर्तन तमिलनाडु में हुआ अंबेडकरवाद का उदय। अंबेडकरवाद ने जन्मा एक और बब्बर शेर, नाम विजय चंद्रशेखर थलापति, जिसे वहाँ के लोग अपना कमांडर भी कहते हैं। दक्षिण भारत के सुपरस्टार विजय ने अपने एक्टिंग पीरियड में कई बेहतरीन फिल्में की, जिसमें लियो, मास्टर, थेरी जैसी बेहतरीन मूवी शामिल हैं। अपने सक्सेस एक्टिंग पीरियड को छोड़कर राजनीति में धमाकेदार एंट्री की। tamilaga vettri kazhagam यानी tvk पार्टी के पहले राज्य सम्मेलन में अपने भाषण से पहले राजनेता से नेता बने विजय, जिन्हें उनके प्रशंसक थलपति कमांडर के नाम से जानते हैं, ने अपनी विचारधारा को सटीक रूप से कल्पना का उपयोग करके स्पष्ट कर दिया। तमिलनाडु के विल्लुपुरम जिले के विक्रवंडी में रविवार को विजय की रैली में पांच समाज सुधारक के कटआउट लगे हुए थे। फिर कामराज, पेरियार साहब, वेलु नचियार, अंजलाई अम्मल और बी आर अम्बेडकर साहब। यह एक पार्टी की जाति विरोधी, धर्मनिरपेक्ष राजनीतिक विचारधारा को दर्शाता है। विचारधारा के बारे में बात करते हुए विजय ने कहा कि पार्टी द्रविड़ राष्ट्रवाद और तमिल राष्ट्रवाद को अलग-अलग नहीं करेगी। उन्होंने कहा, वे इस धरती की दो आंखें हैं, हमें खुद को किसी खास पहचान तक सीमित नहीं रखना है। विजय की पार्टी की विचारधारा के मुख्य बिंदु इस प्रकार हैं। tvk एक वामपंथी विचारधारा वाली पार्टी है। बात करते हैं विजय की पार्टी के पांच आधार स्तंभों की। के कामराज साहब। के कामराज साहब का जन्म 1903 में हुआ था और वे एक स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन्हें नमक सत्याग्रह और भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लेने का श्रेय दिया जाता है। वे उन्नीस सौ चौवन में भारत में मद्रास प्रांत के पहले मुख्यमंत्री बने, जिसमें वर्तमान तमिलनाडु राज्य और आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल के कुछ हिस्से शामिल थे। बाद में वे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने और उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के बाद पार्टी के पुनर्निर्माण के लिए जाने जाते हैं।
पेरियर साहब, तमिलनाडु में थानथाई पेरियर के नाम से मशहूर पेरियार ई वी रामास्वामी को द्रविड़ आंदोलन के जनक के रूप में जाना जाता है। उन्होंने द्रविड़ राज्य के लिए आंदोलन किया और तमिलों पर हिंदी थोपे जाने का विरोध किया। महिला साक्षरता के समर्थक समाज सुधारक विजय ने कहा है कि पेरियर ने उन्हें तमिलनाडु में महिलाओं को सशक्त बनाने के काम के लिए प्रेरित किया। वेलु नचियार, शिवगंगा की रानी, जिन्होंने 1790 में ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ युद्ध छेड़ा था। वेलु नचियार को तमिलनाडु के बीच वीरमंगई यानी बहादुर महिला के रूप में जाना जाता है। उन्हें तीरंदाजी और विद्वता दोनों में महारत हासिल थी। विजय की पार्टी के सदस्यों के अनुसार उन्होंने विजय को एक दुर्जय दुश्मन से लड़ने के लिए साहस के लिए प्रेरित किया। अंजलाई अम्मल, तमिलनाडु के कुंडालोर की एक समाज सुधारक और स्वतंत्रता सेनानी अंजलाई अम्मल महिला साक्षरता पर अपने काम के लिए जानी जाती हैं। उन्होंने नमक सत्याग्रह में भाग लिया और कांग्रेस की महिला शाखा की अध्यक्षता की। उन्होंने विजय को प्रेरित किया क्योंकि उन्होंने स्वतंत्रता पूर्व भारत में महिलाओं के हितों की वकालत की थी। डॉक्टर अंबेडकर ने अपने जीवन काल में जितने भी संघर्ष और परेशानियां झेली, उन सभी संघर्ष और परेशानियों को झेलने के बाद उन्होंने जिस साहस का परिचय देकर अपने बहुजन समाज को आज जो आज़ादी दिलाई थी, उन सभी कामों के मुरीद थे विजय थलापति। अपने पहले राष्ट्रीय अधिवेशन में भी उन्होंने सभा को संबोधित करते हुए जय भीम शुरुआत में बोला था। दोस्तों, ये थी थोड़ी सी जानकारी विजय थलापति और उनकी पार्टी के बारे में। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ लाइक का बटन अवश्य दबाएं और साथ में अब देश को और तमिलनाडु को ये देखना होगा कि देश और राज्य की जो राजनीति है उसमें किस कदर विजय की एंट्री होगी, क्या सक्सेस होगी या उसके कुछ और परिणाम निकलेंगे, ये आने वाला भविष्य तय करेगा। लेकिन राजनीति में एक अलग कुछ ना कुछ करिश्माई व्यक्तित्व जरूर आया है जो बहुजन राजनीति और देश की राजनीति को किसी हद तक हिला कर रख देगा। नमो बुद्धाय, जय भीम साथियों।